निमकी के परिवार की फिर बड़ी मुसीबतें जी हां हवेली वालों से परिशान होकर अपने घर आ चुकी निमकी ने सभी से बोला है जूट कि वो नराज होकर आई है और निमकी ने बनाई है एक जूटी कहानी लेकिन इतने दिन होने के बाद निमकी के पिता हवेली में बा पूरत का था। अधिये बार पे तो अनारो जी सबसे ज़्यादा बढ़ी। अले तो भईया आप समझाते हूं को क्या समझायता है। क्या सुम्झाएंगे भैंको संदा जी देखो, सुनने को कुछ तयानी नहीं। तो अनारो जी को मर्चाई लग गया है। निराश पापा सभी को ये भी बताते हैं कि बबबू ने भी निमकी को ले जाने से कर दिया है साफ इनकार। और ये बात सुनकर निमकी के दिल को लगती है ठेस, और फिर निमकी अपने पापा के वहाँ जाने पर करती है सवाल। इसी बीच निमकी की छोटी बेहन पापा के परेशान होने के पीछे की असली वज़ा बताती है कि कैसे सभी गाउंवाले उनसे सवाल कर रहे हैं और ताना मार रहे हैं लेकिन निमकी अब ज़्यादा देर तक परेशान तो रह नहीं सकती तो बस तभी वहां आ जाते हैं टुंडे और निमकी को मूवी पर ले जाने के लिए मना लेते हैं चलिए अब निमकी से ही जानते हैं इस पूरे सीन के बारे में तो अभी हुआ जो सीन वो ये है कि बबु आने से मना कर देते हैं कि मैं पिक अप नहीं करने आऊँगा और असलियत मेरे फैमली को पता नहीं है कि अक्शिल में ससुराल में क्या हो रहा है अब उसने आखे सब को यहां पर यह बताया कि बहुत खुश है बबु जी को हमना रहे हैं वो बस यहीं चाहते हैं कि दो दुन और एक्स्ट्रा में आपे स्पेंड करो आप लोग के साथ तो बस यहीं निमकी जूट बोल रही है निमकी बस बोलना चाहते थी कि पापा को चिलाती है कि आप क्यों गए मतलब आपको कोई वाल्यू नहीं है क्या और आपको नहीं जाना चीए था तो अभी आज यूजिल सीन इतना सीरिस चल रहा है चानल से टुन्डे आता है मूवी का टेकेट लेखे वेल निमकी तो निमकी है कितनी भी परेशानी हो वो खुश होने का तरीका ढूंड ही लेती है मुंबई से नवीन सिंग भार्दवाज के साथ प्यूर रिपोर्ट इफ फेंटिफोर अवीन खिर झाल रफ्ट।